दोस्तों, यदि आप bank of baroda में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो फिर आपको bank of baroda के किसी भी ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप आसानी से घर बैठे bank of baroda में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद आप अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी के माध्यम से घर बैठे फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप अपने अकाउंट का फुल केवाईसी कर लेते हैं, तब आपके घर के पते पर एटीएम कार्ड साथ ही चेकबुक bank of baroda की तरफ से सेंड कर दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको हम bank of baroda में ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने के लिए कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। दोस्तों, आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और सर्च कर लीजिए bank of baroda. चलिए हम सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे bank of baroda, यहाँ देखिए आ जाएगा bankofbaroda dot in. आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको ऊपर में ही लिखा होगा video KYC based online saving account. आप इस पर क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर अकाउंट्स लिखा गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से व्यू ऑल पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर bank of baroda में जो भी सेविंग अकाउंट ओपन होता है, यहाँ पर वह लिस्ट दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए पहला है बड़ौदा एडवांटेज सेविंग अकाउंट। आप यहाँ पर ओपन नाउ पे क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं, या फिर सुपर सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो ओपन नाउ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। इसी तरीका से यहाँ पर और भी अकाउंट दिया गया है, तो जो अकाउंट आपको ओपन करना है आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। चलिए अब हम यहाँ से बैक हो जाएंगे। चलिए हम यहाँ पर video KYC based online saving account पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो अकाउंट आपको ओपन करना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर जो सबसे अच्छा अकाउंट है वह है बड़ौदा एडवांटेज सेविंग अकाउंट। हम यहाँ पर ओपन नाउ पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर नो मोर पे क्लिक करके इसके बारे में और डिटेल में जान सकते हैं। ओपन नाउ पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि आपके पास अकाउंट ओपन करने के लिए पैन कार्ड होना जरूरी है, आधार कार्ड आपके पास होना जरूरी है, साथ ही आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। इसके बाद ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए। चलिए इसके बाद आप यहाँ से यस पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर डिटेल फिलअप करेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप ईमेल आईडी अपना फिलअप कर लेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पर कहीं भी क्लिक करेंगे, आपके ईमेल आईडी पर लिंक सेंड किया गया होगा, आपको उस लिंक पर क्लिक करके ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होगा। चलिए हम यहाँ से क्लोज पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है। चलिए हम मोबाइल नंबर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद आप कहीं पर भी क्लिक करेंगे। चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा, आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लीजिए। इसके बाद इसमें भी टिक कर लेंगे और यहाँ पर इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इस बॉक्स में भी हम टिक कर लेते हैं। इसके बाद हम इस बॉक्स में टिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर जनरल टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर सी के वाई सी टर्म्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ से एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सारे बॉक्स में टिक हो चुका है। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आप अपना पैन नंबर फिलअप करेंगे और नीचे में आधार नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर हमने पैन नंबर फिलअप कर दिया। यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे आधार वाले बॉक्स में। यह देखिए पैन नंबर वेरीफाई हो चुका है। चलिए अब यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक करेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में भी टिक कर लेंगे। अब यहाँ पर जो आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यदि आपको इस तरीका से एरर आता है तो फिर आप यहाँ पर क्लोज पर क्लिक करके क्लोज कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ से बैक पर क्लिक करके बैक हो जाएंगे और दोबारा से सारा कुछ फिलअप करेंगे और ओटीपी फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे अब आगे का प्रोसेस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए डिटेल आ चुका है। अब यहाँ पर नीचे में सेलेक्ट ब्रांच, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ब्रांच सेलेक्ट हो जाता है। जो भी आपके आधार में डिस्ट्रिक्ट है, जो भी एड्रेस है, उस एड्रेस पर जो भी bank of baroda का ब्रांच है, यहाँ पर वह ब्रांच का नाम शो करता है। इसके बाद आप यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आ गया है पर्सनल डिटेल फिलअप करने के लिए, तो यहाँ पे आप अपना पर्सनल डिटेल फिलअप कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर है फादर्स नेम और यहाँ पे आप अपना फादर का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मदर्स नेम। इसके बाद यहाँ पर है रिलीजन, तो आप यहाँ पर रिलीजन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है नंबर ऑफ डिपेंड्स, आपके ऊपर कितने लोग डिपेंड हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, विकलांग है तो यहाँ पर यस सेलेक्ट कर लेंगे, यदि आप विकलांग नहीं है तो यहाँ पर आप नो सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है प्लेस ऑफ बर्थ, आप यहाँ पर क्लिक करके अपना आपका जन्म कहाँ हुआ है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। आप यहाँ पर सर्च सिटी पे क्लिक करके सिटी का नाम सर्च भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है एजुकेशन, आप यहाँ पर क्लिक करके अपना एजुकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, आप यहाँ पर क्लिक करके अपना सेलेक्ट कर लीजिए आप क्या काम करते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर एनुअल इनकम फिलअप करेंगे, आपका साल भर में कितनी कमाई है। इसके बाद आप यहाँ पर कैटेगरी पर क्लिक करके अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, आप ओबीसी हैं।
एससी हैं, एसटी हैं या फिर जनरल हैं। इसके बाद आप यहाँ पर मैरिटल स्टेटस पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे, आप मैरिड हैं या फिर अनमैरिड हैं। इसके बाद यहाँ पर है नॉमिनी डिटेल। यदि आप अपने बैंक अकाउंट के साथ नॉमिनी का नाम ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप यस को सेलेक्ट करेंगे। यदि आप नॉमिनी का नाम ऐड करना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर आप नो को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर रिलेशनशिप पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे आपका नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है और यहाँ पर आप नॉमिनी का डिटेल फिलअप कर लेंगे और डेट ऑफ बर्थ। यदि आप नॉमिनी का नाम ऐड करना नहीं चाहते हैं तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं, इसके लिए आप यहाँ पर नो को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब आगे का प्रोसेस हो जाएगा। यहाँ पर अब यहाँ पर आ गया है एडिशनल सर्विस, तो अब आपको क्या-क्या सर्विस चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको एटीएम कार्ड चाहिए, डेबिट कार्ड चाहिए तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है एसएमएस अलर्ट, यदि आपको एसएमएस अलर्ट भी चाहिए तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे, लेकिन एसएमएस अलर्ट का चार्ज लगता है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर है यूपीआई, आप इस यूपीआई वाले बॉक्स में टिक कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर है चेकबुक, तो आपको चेकबुक भी चाहिए तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रीव्यू आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना डिटेल चेक कर लेंगे कि जो भी आपने डिटेल फिलअप किया है वह सब कुछ सही है। यदि आपको लगता है कि इसमें डिटेल कुछ गड़बड़ है तो आप यहाँ पर एडिट डिटेल पर क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ जाएगा, आपको यूआरएन नंबर मिल गया है। आप इस यूआरएन नंबर को नोट करके रख लेंगे क्योंकि बाद में हो सकता है इसकी जरूरत पड़े। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर शेड्यूल वीडियो केवाईसी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आ गया है वीडियो केवाईसी शेड्यूल करने के लिए, तो आप यहाँ पर अब यहाँ से आप मंथ सेलेक्ट कर लेंगे कौन से मंथ में आपको वीडियो केवाईसी करना है। इसके बाद यहाँ पर डेट है, तो आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लीजिए कौन से डेट में आपको वीडियो केवाईसी करना है। अब जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे अब यहाँ पर आ जाएगा टाइम स्लॉट, तो जो भी टाइम में आपको वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है वह टाइम सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं इसको। इसके बाद आप यहाँ पर शेड्यूल वीडियो केवाईसी पे क्लिक करेंगे। अब आपके ईमेल आईडी पर लिंक सेंड किया गया होगा, आप अपना ईमेल आईडी ओपन करेंगे। चलिए हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए ईमेल पर आपको लिंक आया होगा, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ से हम क्रोम से ओपन कर लेंगे। अब दोस्तों आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, यहाँ पर ओटीपी आपको फिलअप करना है। ये देखिए ओटीपी आ गया। चलिए हम ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है, यहाँ से अलाउ कर दीजिए। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अलाउ पे क्लिक कर देना है।
इसके बाद आप अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करने से पहले आप अपने पास ओरिजिनल पैन कार्ड, इसके अलावा ओरिजिनल आधार कार्ड, साथ ही एक व्हाइट पेपर यानी कि सादा कागज आपको अपने पास रखना है और साथ ही ब्लैक या फिर ब्लू पेन आप अपने पास रखिए, क्योंकि वीडियो केवाईसी के दौरान आपको सिग्नेचर करके दिखाना होगा। हम यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए टाइम और डेट शो करेगा, जो डेट और टाइम में आपका वीडियो केवाईसी किया जाएगा। यहाँ पर देखिए मेरा 2 पीएम से दोबारा पीएम शो कर रहा है और यहाँ पे नीचे में टाइम भी चल रहा है, यानी कि ये टाइम जब आपका खत्म हो जाएगा तब आपका वीडियो केवाईसी यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों यदि आपका यहाँ पर वेटिंग फॉर एजेंट लिखाते रहता है, आपका वीडियो केवाईसी स्टार्ट नहीं होता है, तो आपको वेट करना है और जब आपका यहाँ पर एजेंट के साथ कनेक्ट हो जाएगा तब आप लोग अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी कर सकते हैं। दोस्तों जब आपका यहाँ पर वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तब आपको अकाउंट नंबर साथ ही कस्टमर आईडी मिल जाएगा। इसके अलावा आपके घर के पते पर एटीएम कार्ड साथ ही चेकबुक bank of baroda की तरफ से सेंड कर दिया जाता है।
तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग bank of baroda में online account open कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। यदि आपके मन में कोई सवाल लगता है तो comment ज़रूर कीजिए। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।